अस्सलामुअलैकुम, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ cream of mushroom soup की रेसिपी। बहुत हेल्दी सूप है और कॉन्टिनेंटल सूप में ये बहुत डिफरेंट और बहुत यूनिक टेस्ट का सूप है। I hope आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी। चलें ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
एक पैन ले लेंगे, ऑयल डाल देंगे फोर टेबलस्पून, बटर ऐड कर देंगे हम, वो भी फोर टेबलस्पून। मेल्ट करेंगे अच्छे तरीके से। 500 ग्राम मैंने मशरूम लिए हैं, ऐड कर देंगे, फ्राई करेंगे। वन मीडियम साइज़ का ओनियन मैंने अच्छे तरीके से चॉप कर लिया है, ऐड कर देंगे उसको भी, फ्राई करेंगे। तीन से चार लहसुन के और मैंने आधे इंच का टुकड़ा अदरक का पेस्ट बना ली है, उसको भी ऐड कर लेंगे। सॉल्ट ऐड कर देंगे वन टीस्पून। अपनी मर्ज़ी से भी आप जैसा चाहें ऐड कर सकते हैं। चिकन स्टॉक ऐड कर देंगे हम फोर कप। जब चिकन स्टॉक को इस तरीके से उबाला आ जाए, हम चूल्हे को बंद कर देंगे और थोड़े से मशरूम निकाल लेंगे उसमें से। और बाकी के जो मशरूम्स और हमारा चिकन स्टॉक है उसको हम अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेंगे और एक स्मूथ सा मिक्सचर हम रेडी कर लेंगे। आप चाहें तो ब्लेंडर के अंदर डालकर इसको उसमें भी ब्लेंड कर सकती हैं और अगर आपके पास हैंड मिक्सचर है तो आप हैंड मिक्सचर इस्तेमाल कीजिए। इस तरीके की हमारा सूप जो है इस तरीके से रेडी हो जाएगा। अब हम स्टोव को दोबारा से ऑन करेंगे और इसको फिर से बॉईल करेंगे। जी, जब ये बॉयल होने लग जाए तीन से चार मिनट के बाद क्रीम ले लेंगे, fresh cream one cup add कर देंगे। बॉयल करेंगे इसके बाद इसको अच्छे तरीके से ताकि क्रीम अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए।
काली मिर्च ऐड कर दूँगी। जिस तरीके की आप मिर्च पसंद करते हो, आप उस तरीके से अपनी मर्ज़ी से काली मिर्च ऐड कीजिए। मैंने वन वन फोर टीस्पून मैंने इसके अंदर काली मिर्च ऐड की है। जो मशरूम हमने रखे थे, वो भी ऐड कर देंगे। बॉयल करेंगे इसको थोड़ी देर। पाँच मिनट अच्छे तरीके से बॉयल करने के बाद हमारा cream of mushroom soup ready हो जाएगा। सर्विंग बाउल ले लेंगे, उसके अंदर हम अपना सूप डालेंगे। जी, हमारा mashroom soup बिल्कुल रेडी है। इसको सर्व कीजिए, इसको एंजॉय कीजिए। मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, मुझे सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट रेसिपी तक के लिए अफशां को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।